प्लांट में 35 कोरोना के मरीज बिले हैं 48 घंटे के लिए मदर डेरी प्लांट बंद कर दिया गया है पूरे जिले में दूद की सप्लाई होती थी और ये बहुत ही सकरात्मक इस्टेफ है कि 48 घंटे के लिए मदर डेरी का प्लांट बंद किया गया वरना कानपूर में नमस्ते इंडिया ने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं बल्कि वो कोशिस ये कर रहा था कि कैसे अपने केस छिपा ले NCR में सब से आदा सप्लाई होती है डेपुटी सीमो प्रवीन शर्मा ने इस बात की पुश्ची की है मदर डेरी प्लांट फिलहाल 48 घंटे के लिए बंद किया गया है चुकि यहां कोरोना के संक्रमित मिले है मरीज 35 कोरोना मरीज मिले है इसलिए इसे 48 घंटे के लिए बंद कर दिया गया हापड का पिलगवा में यह मदर डेरी का प्लांट है यहां कल 178 लोगों की चैकिंग हुई थी जिसमें 35 लोग करोना पोज़िव लिग लिए इस प्लांट में 800 करमचारी काम करते हैं अभी उनकी चैकिंग होनी बागी है इस प्लांट से लाखों लीटर दूद दिल्ली और NCR छेतर में सप्लाई किया जाता है सबसे बड़ा सवाल है उन लोग भी जिनले को करोना था इस प्यक्ति में काम निरंतर काम कर रहे थे उनके दोवारा भी दूद्ध ही मठ्था बनाया गया मगर परसा यह मजड़ डेरी प्लांट की तरफ से वह अभी तक कोई कारवाई नहीं की जो सप्लाई बनाई गई है उसे बजार में उतार कर दिया गया है तेजेंदर पाल सिंग भारा समाचार हापुड और तेजेंदर इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पे भी है तेजेंदर क्या खबर है कितने लोग संक्रमित पाए यह तो आकड़ा आपने बता दिया तकरीबन 35 लोग है लेकिन आप यह भी कह रहे हैं कि जो ल पाल बनाया उन लोगों ने वो पैकेट सब बाजार में हैं यह कल मर्डेरी में चेकिंगी थी तेजेंदर लोगों चेकिंगी तो उसमें 35 करोना पोजिट पाई है जो 25 जिलेके हैं 11 अलग जिलेके हैं और सबसे बड़ी पाते हैं आप साथ लेटर दूस बना जाते हैं मच् एक ऐसा समान है जो रखा नहीं जाता है जल्दी खराब हो जाता है इसलिए निरंतर एंसियर छेत में सप्लाई होते हैं यहां पर आईस्क्रीम बिगारा बनती है बगर नमज देरी में कोई ऐसा जागरू तब्यान नहीं चला रखा था जो वहां पे देखा जासे कि करोना स लड़ने के लिए बगर रैंडम चेकिंग में जो पता लगा है 35 लोग है तो यहां पर संसर भी फैल गई और 48 घंटे के लिए सीर कर दे गई है और आज को परमचारी काम करते हैं उनकी टेस्टिंगा भी पास ही है बहुत शुक्रिया इस जानकारी के लिए तेजेंद्र यानि तेजेंद्र ने बताया कि 48 घंटे के लिए मदद डेरी के प्लांट को फिलहाल बंद कर दिया गया है हापुल में वरारसी में देर रात कोरोना से